हेलो फ्रेंड्स इस रवी पर्मार और आप देख रहे हो MR Help Education Support दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे पास्पोर्ट ऑनलाइन एपलाई करने से लेके उसे अपने एड्रेस पर रिसीव करने का पूरा प्रोसेस तो चलिए समझते है स्टेप बाई स्टेप प्रोसेस इसके लिए आपको एकसेस करना पड़ेगा पास्पोर्ट सेवा का पॉर्टल जो है पास्पोर्ट इंडिया.gov.in यहाँ पे आपको एक ओप्सन मिलेगा New User Registration जिसके उपर आपको क्लिक करना है नेक्स्ट पेज पे आपको रजिस्टेशन डीटेल प्रोवाइट करनी है जैसे कि एप्लिकेबल पास्पोर्ट ओफिस, नेम, बर्डेट, इमेल वगेरा अगर आप चाहते हो कि आपका इमेल आईडी ही यूजरनेम रहे तो आपको यस वाला ओप्सन पिक करना है आप जो भी पास्पोर्ट रखना चाहते हो उसे एंटर और कन्फर्म करें आप अपने हिसाब से हिंट क्वेस्टन ड्रॉप डाउन मैनू से पिक कर सकते हैं और उसका आंसर प्रोवाइट करेंगे फाइनली कैप्चा कोड एंटर करेंगे और रजिस्ट्रेशन वाले ओप्सन पर क्लिक करेंगे आपको रजिस्ट्रेशन कन्फर्मेशन का मैसेज नजर आएगा आपको बताया जाएगा कि आपके इमेल पर आपको लिंक भेजा गया है जहां से ये एकाउंट को आप एक्टिवेट कर पाओगे इमेल पर मिले लिंक पर क्लिक करते ही आपको पासपोर्ट सेवा के ये वाले पेज़ पर लेंड किया जाएगा जहां आपको यूजर आइडी याने आपका इमेल डालना है और सब्मिट करना है इतना करते ही आपका account एक्टिवेट होने का message मिलेगा और अब आपको click here to login पर click करना है यहाँ पे आपका email एंटर करना है और continue पर click करेंगे password और capture को डालके login पर click करेंगे next page में आपको second वाले option apply for phrase passport पर click करना है आपको apply करने के दो option मिलेंगे apply online और apply offline आपको पहले वाले option पर click करना है अब आपको applicable regional passport office को choose करना है और submit पर click करना है आपको एक pop-up message दिखेगा जिसमें बताया जा रहा है कि आपके RPO के अंदर fall करता जो भी passport सेवा कैंदर है उसके उपर आपको appear होना पड़ेगा means आपको visit करनी पड़ेगी यहाँ पे आपको ok पर click करना है next page पर आपको passport से जूड़ी कुछ और detail बतानी है जैसे phrase passport है या renew कर रहे हो normal है या ततकाल है तो यहाँ पे आपको normal ही choose करना है और booklet कितने page की चाहिए वो बताना है और next पे click करना है आगे वाले page पर आपको कुछ और detail प्रोवाइट करनी है जैसे name, gender, previous name and change name in case of marriage मिन्स अगर marriage वगरा हुई होगी तो previous name भी बताना है आपको और जो name change किया है वो भी बताना है date and place of birth वो भी बताना है marital status, citizenship status कुछ चीजे optional है जैसे कि pan number, voter ID और आधान number यह optional है तो इसे आप छोड़ दोगे तो भी चलेगा लेकिन मैं recommend करता हूँ कि आपको यह सारी चीजे बतानी चाहिए employment type में drop down menu से आपको applicable option pick करना है parents या फिर spouse अगर government employee है तो वहाँ yes pick करना है education qualification में जो भी applicable है वो drop down menu से pick करे आप ECR और non ECR category में fall करते हैं तो yes और no में से applicable option चूज करें ECR category मिन्स वो वाली category जिसके लिए education check required होता है ECR category में अगर आप fall करते हो तो आपको immigration clearance करना पड़ेगा यहाँ पे आपको click here वाला एक hyperlink मिलेगा जिसके उपर आप click करके जान सकते हो कि आप कौन सी category में fall करते हो अगर आप non ECR category में fall करते हो तो prove के लिए कौन से document required है वो भी दूसरी hyperlink से आप जान पाओगे नीचे दिये गए consent statement को yes करना है और next पर click करना है next page पर आपके family से जुड़ी कुछ details आपको provide करनी है जिसमे parents details option है और spouse details compulsory है आपको requirement के हिसाब से detail feed करनी है और next पर click करना है next page पर आपको residential and contact detail provide करनी है और next पर click करना है यहाँ पर आपको किसी ऐसे person का name और address बताना है जिसे आप emergency contact के लिए prefer करते हो यह आपका family member, friend या relative हो सकता है next page पर click करते ही previous passport से जुड़ी detail और specific area में रहने वाले लोगों के लिए identity certificate से जुड़ी detail पुछी जाएगी अगर आप Tibetan और other states person की category में fall करते हो तो पहले वाला option yes करना है otherwise no रहेगा अगर आपके past diplomatic या office passport है या past में कभी था तो उसकी detail देनी है आगे कभी passport apply किया था और उसे issue नहीं किया गया तो आपको yes pick करना है otherwise no रहेगा next page पे आपको yes और no के form में कुछ और question पूछे जाएगे जो criminal proceeding, passport rejection और foreign citizenship से जुड़े है mostly आप पहली बार apply कर रहे हो और बताए गए किसी भी मुद्दों से जुड़े हुए नहीं हो तो सबका answer no रहेगा यहाँ पे simply आपको next पर click करना है next page पे provide की गई details के मताबिक passport का preview आपको नजर आएगा इसे verify करे और next पे click करे आगे आपको birth proof और address proof के साथ self declaration देना है applicable birth और address proof को आप dizzy locker से access कर सकते हो अगर dizzy locker में account नहीं है तो इसे वैसे ही छोड़ सकते है आपको only ये documents passport सेवा के अंदर पर submit करने पढ़ेंगे अगर आप passport सेवा SMS service का benefit लेना चाहते हो तो check box पे tick करना है और mobile number provide करना है ये optional service है तो उसे आप no वाले check box पर click करके avoid भी कर सकते हो finally नीचे थोड़ा scroll down करके I agree वाला check box क्लिक करेंगे preview application form पे click करके आप application का preview देख सकते हो जो कुछ ऐसे नजराएगा और इसे print या save भी कर सकते हैं अब आपको submit form वाले option पर click करना है application successful submit होने पर next page पर application reference number जनरेट होगा payment और passport सिवा कैंदर पर appointment लेने के लिए pay and schedule appointment वाले option पर click करना है next page पर आपको payment option pick करना है आप online और offline दोनों तरह से payment कर सकते हैं online payment आप net banking, debit card और credit card या फिर UPI से भी कर सकते हैं offline payment आप यहां से challenge generate करके SBI की किसी भी branch से कर सकते हैं आपकी सुईदा के अनुसार payment option pick करके next पर click करना है schedule appointment अगर बताना miss किया है तो आपको next page पर schedule appointment book करने को बोला जाएगा next page पर आपको applicable passport सेवा केंदर appointment के लिए pick करना है और capture को डालके next पर click करना है next page पर आपको payment की amount पताई जाएगी नीचे scroll down करने पर payment से जुड़े rules और regulation को आप go through कर सकते हो आपको pay and book appointment वाले option पर click करना है और आपकी सहुलियत के मुताबिक payment को execute करना है payment successful होने पर कुछ इस हिसाब से screen पर आपको confirmation नजराएगा और 10 सेकंड में फिर से passport सेवा पॉर्टल पर आपको redirect किया जाएगा next page पर आपको appointment का confirmation book appointment वाले option पर click करना है appointment book होने पर कुछ इस तरह से आपको screen नजराएगी scroll down करके आपको application receipt को print कर लेना है जो कुछ इस तरह से दिखेगी अब आपने application process को complete कर लिया है और आप जब कभी भी इसे track करना चाहो तो portal पे login करके check कर सकते हो अब appointment वाले date और time पर आपको passport सेवा केनर पर application form payment receipt original documents और उसकी जेरोक्स कॉपी के साथ visit करना है passport सेवा केनर पर आपके original document जैसे की pen card educational certificates वगेरा को verify किया जाएगा अगर आप कोई correction करना चाहते हो तो कर सकते हो आपकी passport के लिए photo ली जाएगी और passport application की verified copy आपको दी जाएगी और regional passport office पे आपकी details digital form में बेजी जाएगी कुछ दिनों में आपको police verification के लिए call आएगी और आपको police station पे जाके verification process को complete करना होगा जहां पे आपको passport सेवा Kendra ने दिया हुआ verified application form प्रोवाइट करना है successful police verification के साथ से आट दिन में आपको अपने दिये गए address पर original passport by post डिलीवर किया जाएगा तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी online passport apply करने की I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो please वीडियो को like करें दोस्तों के साथ share करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल न भूले क्योंकि ऐसी है बहतरीन वीडियो हम हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए मैं हूं रवी परमार signing off thank you thank you so much